Konnichiwa so welcome back to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं आपका Minna no nihongo का ग्रामर का चैप्टर नंबर थ्री का renshyuu के बारे में। सो आई होप आपको चैप्टर नंबर थ्री जो है वो बहुत अच्छे से समझ में आया होगा ग्रामर का। सो, आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर थ्री की renshyuu. आई होप आपने इसके जो आंसर से renshyuu एक्सरसाइज थी बहुत अच्छे से कर ली होगी। तो आज की इस वीडियो में हम उन सारे आंसर्स को क्रॉस चेक करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको कुछ बीच बीच में कुछ ऐसी भी बातें बताऊंगा जो मे भी हो सकता है आप स्किप कर दो और वो आपको पता ना चले। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट के चलते हैं आज की अपनी सीधी वीडियो की तरफ। तो इसमें जैसा कि फर्स्ट जो क्वेश्चन है, मैंने किसी का भी एग्जाम्पल यहाँ पे मेंशन नहीं किया है, तो सबसे पहले डायरेक्टली मैं बता रहा हूँ कि किस तरीके से इसको हम लिखेंगे। तो जो इसका फर्स्ट बनना था तो वो इस तरीके से बनना था, कोकोवा उकेत्सुके दिस, यानी कि कोको का मतलब आपको मैंने पहले ही बताया था हेयर, यानी कि यहाँ के लिए हम बात करते हैं। तो कोकोवा उकेत्सुके दिस का मतलब यहाँ पर जो है वो एक रिसेप्शन है। So here is a receptionist या sorry here is a reception, ठीक है, रिसेप्शन डेस्क। सेकंड कोकोवा जिमशो this, so here is a office. जिमशो का मतलब क्या होता है, जो भी ऑफिस है उसको हम बोलते हैं जिमशो, ठीक है। सो कोकोवा जिमशो दिस. थर्ड कोकोवा खाई शित्सु this, so here is a meeting room या मीटिंग, जो भी हम कह सकते हैं मीटिंग रूम के लिए हम बोले तो यहाँ पर मीटिंग होगी या ये मीटिंग रूम है, तो कोकोवा खाई शित्सु दिस. फोर्थ कोकोवा ओते आर आई दिस, तो ओते आर आई मीन्स जो होता है वो टॉयलेट होता है, so here is a toilet, right. तो इस तरीके से इसको लिखना था। सेकंड की बात करें, खाई की शित्सु व दोको दिस का, ये डायरेक्शन के लिए होता है, मैंने आपको ग्रामर में भी बताया था इसका। तो काई की शित्सु जो मीटिंग है वो कहाँ है, तो कोको दिस. अब कोको क्यों लगाया है, क्योंकि आप पिक्चर में देखेंगे तो आपको वहाँ ईजी ईजी टू अंडरस्टैंड होगा, क्योंकि वो बिल्कुल, बिल्कुल उसके सामने ही है, तो इसलिए उसने कहा कोको दिस. देनवा वा दोको दिस का, अगर फ़ोन पूछ रहा है वो कि फ़ोन कहाँ पर है, सो सोको दिस. अब सोको क्यों है, क्योंकि जो पूछ रहा है उसके आप ऊपर देखेंगे क्वेश्चन मार्क दिखा रखा है और वो बिल्कुल नियर है फ़ोन के, इंस्टेड ऑफ जो पर्सन उसे बता रहा है। तो इट मीन्स चूँकि सुनने वाले के पास में, इसलिए उसने सोको लगा के बोला है सोको दिस, राइट। एंड थर्ड यामादा-सान व दोको दिस का, यामादा-सान जो है मिस्टर यामादा कहाँ है, तो इन दैट केस यामादा-सान वहाँ पर खड़े हुए हैं, तो लिसनर और स्पीकर दोनों से दूर हैं, तो इसलिए आसोको दिस. समझ में आई चीज़, इस तरीके से लिखना था। थर्ड थर्ड का फर्स्ट ओते आर आई व दोको दिस का, ओते आर आई जो है वो कहाँ है, यानी कि यहाँ पर हम वेयर की यूज़ में कर रहे हैं, दोको का मतलब वेयर होता है, ठीक है। So where is the toilet, so यहाँ पर इक्काई this on the first floor, right. Second कंप्यूटर वा दोको दिस का, तो जो कंप्यूटर है वो कहाँ पर है, where is the computer, so इसका आंसर है जिमुशो दिस, इन ऑफिस, ऑफिस में है, राइट। थर्ड हनाको चान वा दोको दिस का, हनाको चान, यहाँ पे चान लगाया, चान बेसिकली लड़कियों के लिए लगाया जाता है, राइट। तो लड़कों के लिए कभी लड़कों के लिए कभी चान नहीं लगेगा, सो प्लीज़ रिमेंबर दैट, इस चीज़ को ध्यान रखें। हनाको चान वा दोको दिस का, सो वेयर इज हनाको चान, तो इन दैट केस क्योशित्सु दिस, क्योशित्सु मतलब क्लास होता है, क्लासरूम, इन क्लासरूम, ठीक है।
फोर्थ, कुत्सु उरीबा वा दोको देसु का? So kutsu means shoes and uriba means department. So where is the shoes department? So chika desu. It, it means in basement, basement में है, राइट। इसके बाद हम बात करें फोर्थ की, तो फोर्थ का फर्स्ट इस तरीके से बनना था, एस्करेता वा दोचिरा देसु का। दोको का थोड़ा फॉर्मल हुआ दोचिरा। एस्करेता जो है वो एस्केलेटर कहाँ पर है, तो सोचिरा देसु वहाँ पर है। देनवा वा दोचिरा देसु का, फ़ोन कहाँ है, तो कोचिरा देसु। एंड सातो सान नो हेया वा दोचिरा देसु का, जो मिस्टर सातो है उनका घर कहाँ है, तो सांकाई देसु, थर्ड फ्लोर पर है। ऊची व दोचिरा देसु का, तो देरी देसु। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। जैसे अगर मैं आपसे भी पूछूं कि ऊची व दोचिरा देसु का, तो इन दैट केस आप अगर दिल्ली से हैं तो दिल्ली से, मुंबई से तो मुंबई से, कहीं से भी हैं तो वहाँ पर आप लगा सकते हैं इस तरीके से, राइट। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव और क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं कि वो किस तरीके से आपने किया है। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर फाइव। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का जो फर्स्ट है वो इस तरीके से बनना था, संतोष सान, सॉरी, संतोष सान नो ओकुनी, यहाँ पर नो आएगा, नो पार्टिकल। संतोष सान नो ओकुनी वा दोचिरा देसु का। जब हमें किसी की कंट्री का नेम पूछना सो इन दैट केस भी हम दोचिरा लगाते हैं। संतोष सान नो ओकुनी वा दोचिरा देसु का। संतोष सान जो है उनकी ओकनी जो कंट्री है वो कौन सी है, अगर हमें ये जानना है तो हम इस तरीके से लिखेंगे। तो वहाँ पे अकॉर्डिंग टू पिक्चर दे रखा है ब्राजील देश, यानी ब्राजील जो है वो उनकी कंट्री है। सेकंड, वातो सान नो ओकुनी वा दोचिरा देसु का, जो वातो सान है मिस्टर वॉट, उनकी जो कंट्री है वो कौन सी है, तो इगिरिसु देश, इगिरिसु मीन्स यूनाइटेड किंगडम, ठीक है। थर्ड, सुमित सान नो ओकुनी वा दोचिरा देसु का, जो सुमित सान है उनकी कंट्री जो है वो कौन सी है, तो दोइत्सु देश, दोइत्सु बेसिकली जर्मनी को बोलते हैं, राइट, तो जर्मनी है। फोर्थ, करीना सान नो ओकुनी वा दोचिरा देसु का, जो करीना सान है मिस्टर करीना या मिस करीना, उनकी कुनी कौन सी है, तो इंडोनेशिया देश, इंडोनेशिया। इस तरीके से हम लिखते हैं। ये तो था हमें लोकेशन पूछनी है या फिर हम कह सकते हैं किसी कंट्री का नाम पूछना है, सो इन दैट केस हम दोचिरा लगाते हैं। दोचिरा का एक दूसरा यूज़ देखिए यहाँ पे, संतोष सान नो खाइशा व दोचिरा देसु का, कंपनी का नाम पूछने के लिए, स्कूल का नाम पूछने के लिए भी हम दोचिरा लगाते हैं। तो संतोष सान की जो कंपनी है या कंपनी का नाम क्या है ये पूछने के लिए हमने क्या लिखा है, दोचिरा देसु का। तो इसका आंसर जो है ब्राजील एया देश, उनकी कंपनी का नाम जो है वो ब्राज़ील एया करके नाम है उसकी, उनकी कंपनी का, तो वो लिखा हमने। सेकंड, वातो सान नो दाइगाकु वा दोचिरा देसु का, मिस्टर वॉट का जो यूनिवर्सिटी है वो कौन सी है, सो साकुरा दाइगाकु देश, ठीक है, तो साकुरा दाइगाकु जो है वो उनकी यूनिवर्सिटी का नाम है। सुमित सान नो खाइशा वा दोचिरा देसु का, सुमित सान की जो कंपनी है वो कौन सी है, सो पावा देंकी नो खाइशा देश, पावा देंकी देश, पावा देंकी की जो कंपनी है वो सुमित सान की कंपनी है। करीना सान नो दाइगाकु वा दोचिरा देसु का, करीना सान का जो दाइगाकु है यूनिवर्सिटी है वो कौन सी है, सो फूजी दाइगाकु देश। इस तरीके से इसका आंसर आता है। अब हम चलते हैं सेवन क्वेश्चन पे, वो भी देखते हैं किस तरीके से होना था। अकॉर्डिंग टू पिक्चर कोरेवा दोको नो खबान देसु का। अब हम फॉर एग्जांपल वो कवान है, वो बैग है, उस बैग को हमें पता करना है कि वो किस कंट्री का है, कहाँ का है, ठीक है। तो इन दैट केस हम दो को, ये वही है सिमिलर दोचिरा का ही सेम यूज़ है।
सो कोरेवा दोको नो खबान दिस का तो खांगकोकू नो खबान दिस। सो साउथ कोरिया बोलते हैं कांगकोकू, तो एक खांगकोकू का बैग है, राइट। कोरेवा दोको नो खामेरा दिस का, किस कंट्री का ये जो है या कहाँ का जो है ये कैमरा है, सो निहोन नो खामेरा दिस। कोरेवा दोको नो कंप्यूटर दिस का, ये कहाँ का कंप्यूटर है, सो अमेरिका नो कंप्यूटर दिस, ये अमेरिका का है, अमेरिका की वहाँ से बना हुआ है कंप्यूटर। फोर्थ, कोरेवा दोको नो खुरुमा दिस का, ये कहाँ की कुरुमा है, तो दोइत्सु नो खुरुमा दिस, यानी जर्मनी को बोलते हैं दोइत्सु नो खुरुमा दिस, जर्मनी की कार है। अब यहाँ पे देखते हैं लास्ट, खोनो खबान प्राइस इस तरीके से पता करते हैं। खोनो खबान व इकुरा दिस का, ये जो कबान है जो बैग है वो कितने का है, तो नानासेन सामब्याकुएन दिस, ठीक है। तो इस तरीके से इसका आंसर था। सेकंड, कोनो खामेरा व इकुरा दिस का, ये जो खामेरा है वो कितने का है, तो नीमान गोसेन हप्याकुएन दिस, पच्चीस हज़ार आठ सौ का है लगभग। थर्ड, कोनो कंप्यूटर व इकुरा दिस का, तो ये कंप्यूटर जो कंप्यूटर है वो कितने का है, तो यहाँ पर देखिए इसके प्राइस दो लाख तैंतालीस हज़ार, तो आई थिंक दस हज़ार को इचिमान बोलते हैं, तो लाख को हम जुमान बोलते हैं, तो ये दो लाख है, तो नीजू योमान सांजेन एन दिस, ठीक है। तो दो लाख में एक एक लाख को हम जो है इचिमान जुमान बोलते हैं एक लाख को, तो दो लाख को यहाँ पर नीजू योमान सांजेन एन दिस हो जाएगा इस तरीके से। लास्ट है कोनो खुरुमा वा इकुरा दिस का, तो यहाँ पर योन हियाकू गोजुमान एन दिस, पैंतालीस लाख की गाड़ी है, इस तरीके से हमने यहाँ पे बताया। तो ये था इस चैप्टर में। आई होप आपने ये सारे अपने क्रॉस चेक कर लिए होंगे। अब लास्ट चलते हैं मोंदाई की तरफ। रेंशु सी के बाद वाला जो चैप्टर, सॉरी रेंशु सी के बाद वाला जो पोर्शन है उसके कुछ उसके भी आंसर्स हम चेक करते हैं कि वो आपने सही करे भी है या नहीं। चलिए तो लास्ट चलते हैं। इसके बाद जो मोंदाई रेंशु सी के बाद जो पीछे मोंदाई थी चौकाई जो आपको करनी थी फर्स्ट, इसके बाद सेकंड वाली जो चौकाई के आंसर वो मैं आपको बता देता हूँ कि वो आपका मारू था या बात्सु था, वो कौन सा करेक्ट है वो आप यहाँ चेक कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड का जो फर्स्ट है यहाँ पर वो एग्जैक्टली पूरा का पूरा वो गलत है, बात्सु है। सेकंड जो है वो मारू है, थर्ड ये भी मारू है, फोर्थ जो है ये बात्सु है एंड फिफ्थ जो है ये भी बात्सु है। तो ये करेक्ट फॉर्म्स ये आंसर्स थे। आई होप कि आप लोगों के जो आ, आज की वीडियो में जितनी भी आपने रेंशु जो करी थी एक्सरसाइज वो आपने क्रॉस चेक कर ली होगी और आपको अपनी गलती का अच्छे से पता चल गया होगा। अब बात करते हैं रेंशु सी के बारे में। सो रेंशु सी से रिलेटेड जो भी आपके क्वेश्चन है वो आप मुझे नीचे दी गई मेरी इंस्टाग्राम आईडी पर डायरेक्टली मुझे विद क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि वो कहीं पर भी अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आती है, अगर आपको लगता है कि मैं यहाँ पे स्टक हो रहा हूँ तो आप मुझसे बेधड़क वहाँ पर पूछ सकते हैं। तो आज की इस वीडियो मेरी तरफ से सिर्फ इतना ही था। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए चैप्टर के साथ, कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए keep practicing, keep smiling, take care and bye bye.